स्वागत है आपका Business Talks की इस वीडियो में। इस वीडियो में दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं National Logistics Policy के बारे में और ऐसी कौन सी प्रॉब्लम्स है इंडियन लॉजिस्टिक सिस्टम में जिनके लिए ये पॉलिसी इंट्रोड्यूस करी गई है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
फर्स्ट फेब 2022 में हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने 2022 के बजट में अनाउंस किया कि गवर्नमेंट इस साल National Logistics Policy लाने वाली है। Ministry of commerce and industries ने National Logistics Policy का ड्राफ्ट 2019 में ही गवर्नमेंट को कंसल्टेशन के लिए दे दिया था, पर कोविड 19 की वजह से गवर्नमेंट इसे इम्प्लीमेंट नहीं कर पाई। फिर सितंबर 2022 को हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी ने विज्ञान भवन न्यू दिल्ली से National Logistics Policy को इम्प्लीमेंट करने की अनाउंसमेंट कर दी। National Logistics Policy को समझने से पहले हमें लॉजिस्टिक्स समझना पड़ेगा। लॉजिस्टिक्स मतलब रिसोर्सेज जैसे raw material, equipment and machinery और लोगों को अरेंज कर उन्हें स्टोर और ट्रांसपोर्ट करना from one destination to another. जैसे एक कंट्री का प्रोडक्शन और कंजम्पशन बढ़ता है, लॉजिस्टिक की डिमांड भी साथ में बढ़ती है। जैसे आपको पता है इंडिया एक फास्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है, तो इंडिया में लॉजिस्टिक्स की नीड भी बढ़ रही है। अगर कंट्री में एक अच्छा लॉजिस्टिक सिस्टम नहीं होगा तो वह उसकी ग्रोथ को अफेक्ट कर सकता है, क्योंकि प्रोड्यूसर तक रॉ मटेरियल और कंज्यूमर तक प्रोडक्ट टाइम पर नहीं पहुंच पाएंगे और इसके साथ ही उनकी कॉस्ट भी बढ़ जाएगी। कोविड नाइन्टीन एक अच्छा एग्जाम्पल है लॉजिस्टिक्स की इम्पोर्टेंस समझने के लिए, जहां मेडिसिन और दूसरे इक्विपमेंट्स की थोड़ी सी भी डिले पे एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती थी। अब हम Indian logistics की प्रॉब्लम समझते हैं जिनको सॉल्व करने के लिए National Logistics Policy लाई गई है। World Bank logistic performance index 2018 में इंडिया ने फोर्टी फोर्थ प्लेस पर रैंक करा था, जबकि दूसरी बड़ी इकोनॉमीज जैसे यूएस, फ्रांस, इंग्लैंड, जर्मनी और चाइना इंडिया से बहुत आगे थे। अगला, इंडिया का रोड ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर बहुत फ्रेगमेंटेड और अनऑर्गेनाइज्ड है। इंडिया में रोड ट्रांसपोर्टेशन के बहुत सारे छोटे-छोटे प्लेयर्स हैं। 85% ट्रांसपोर्ट ओनर के पास 20 से कम ट्रक्स हैं और ना ही ऐसे कोई सेट ऑफ रूल्स हैं जिन्हें ये फॉलो करते हैं। अगली बड़ी प्रॉब्लम है weak warehousing and cold storage facility. India में वेयरहाउसिंग और कोल्ड स्टोरेज का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत कम है। जो भी वेयरहाउसिंग अब तक डेवलप करी है वो सारी एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट के लिए यूज़ होती है, फिर भी इंडिया का 16% एग्रीकल्चर आउटपुट वेस्ट हो जाता है हर साल। अगली प्रॉब्लम है इंडिया में पैसेंजर ट्रेन्स और कमर्शियल ट्रेन्स के लिए सेपरेट कॉरिडोर्स ना होना।
जिससे कमर्शियल ट्रेन्स की स्पीड के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। अभी कमर्शियल ट्रेन्स की speed on average 25 kilometre per hour है, पर रिक्वायर स्पीड 50 किलोमीटर पर आवर होनी चाहिए। इंडिया में जहां आपको एक ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के लिए टाइम, डॉक्यूमेंट्स और अप्रूवल की ज़रूरत पड़ती है, लॉजिस्टिक्स में भी यह एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। आपको कई सारे सर्टिफिकेट्स और अप्रूवल्स की ज़रूरत पड़ती है और इनलैंड वाटरवेज में ये प्रॉब्लम और भी बढ़ जाती है, जिससे उनकी एफिशिएंसी कम हो जाती है। इन सब प्रॉब्लम को देखते हुए National Logistics Policy लाई गई। National Logistics Policy के चार बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, मतलब National Logistics Policy के चार पार्ट हैं जो अलग अलग प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। पहला है डिजिटल इंटीग्रेटेड सिस्टम। इसमें 30 different system of different departments को इंटीग्रेट किया जाएगा, including data of road transport, railways, custom, aviation and commerce department, जिससे लॉजिस्टिक ऑपरेटर्स के पास रियल टाइम इंफॉर्मेशन रहेगी कार्गो मूवमेंट की over the country. Second block है यूनिफाइड लॉजिस्टिक इंटरफेस प्लेटफॉर्म। इसके under seven ministries including ministry of ports, shipping and waterways, ministry of civil aviation, ministry of road transport and highways, ministry of commerce and industries, ministry of railways, ministry of finance and ministry of logistic data services को एक प्लेटफॉर्म पर लाया जाएगा, जिससे कि एक प्लेटफॉर्म पर यूज़र को सारी इंफॉर्मेशन दी जा सकेगी उसके प्रोसीजर और दूसरी रिक्वायरमेंट्स के बारे में। थर्ड ब्लॉक है ईज ऑफ लॉजिस्टिकल सर्विसेज। इसके through logistics operators directly government agencies को ऑपरेशनल इश्यूज के बारे में बता सकेंगे। इस पोर्टल के थ्रू गवर्नमेंट की कोशिश रहेगी कि जल्दी से जल्दी प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए और एफिशिएंसी को बढ़ाया जाए। फोर्थ ब्लॉक है कॉम्प्रिहेंसिव लॉजिस्टिक्स एक्शन प्लान। इसमें लॉजिस्टिक चेन का digitalisation, standardisation of physical asset and benchmarking of service. Benchmarking और स्टैंडर्डाइजेशन का मतलब होता है कि कुछ पैरामीटर सेट करना और उस पैरामीटर्स के अकॉर्डिंग चीज़ें बनाना और यूज़ करना। अगला इसमें स्टेप होगा ह्यूमन रिसोर्स डेवलप करना, मतलब लोगों को एजुकेट करना, उन्हें ट्रेनिंग देना लॉजिस्टिक फील्ड के बारे में और टूल्स एंड मशीनरी को ऑपरेट करने के बारे में। और चीज़ का भी ध्यान रखा जाएगा, जैसे लॉजिस्टिक सेक्टर में काम कर रहे लोगों को फाइनेंशियल और दूसरे बेनिफिट्स देना। National logistics scheme basically supplement करेगी पीएम गति शक्ति स्कीम को या national master plan for multi modal connectivity जो लॉन्च हुई थी अक्टूबर 2021 में। पीएम गति शक्ति स्कीम का एम है railways, roads and highways, power, petroleum, telecom के डेटा को सिंक करके एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्लान करना और उसे बनाना।
National logistic policy के थ्रू कुछ टारगेट रखे गए हैं जिन्हें इस पॉलिसी के थ्रू पूरा किया जाएगा। पहला टारगेट होगा लॉजिस्टिक्स की कॉस्ट को कम करना। अभी 14 से 18 परसेंट कॉस्ट आती है लॉजिस्टिक्स की इंडियन जीडीपी पे। इसे कट डाउन करके 8 परसेंट तक लाना 2030 तक। अगला लॉजिस्टिक्स परफॉर्मेंस इंडेक्स में 2030 तक टॉप 25 कंट्रीज में आना और ई कॉमर्स और एमएससी सेक्टर की बढ़ती लॉजिस्टिक डिमांड को पूरा करना। इस टारगेट को अचीव करने के लिए गवर्नमेंट को कई चीज़ों पे इम्प्रूवमेंट करनी पड़ेगी, जैसे रेलवे सेक्टर की स्पीड बढ़ाना, फास्ट ट्रेन्स को इंट्रोड्यूस करके, वाटरवेज को eco friendly mode of transportation banana, road transporters के लिए लॉ इंट्रोड्यूस करना और उसे एक यूनिफाइड सेक्टर बनाना, इंडियन पोर्ट्स की कैपेसिटी बढ़ाना और वेयर हाउसिंग इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना।
तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। मिलेंगे आपसे एक अगली ही ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ।